हेलो लो गाईज और वेलकम मैट तू माई चैनल लिटरीचर पाथ आज के इस वीडियो में हम मेंडिंग वॉल पोयम का लास्ट पेरिग्राफ करने वाले हैं ये वीडियो में हमारी पोयम खतम हो जाएगी गाईज अगर वीडियो थोड़ी से भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले और नीचे कमेंट सेक्षिन भी कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसे लगी तो चलिए आज हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं यानि एक बर दिवार बनाने से पहले मैं खट को पुछूँगा कि ये दिवार की क्या जरुद है यानि इस दिवार के बनाने की पीछे क्या मक्सद है गैस हम आगे की लाइन्स पढ़ते हैं ब्रिंगिंग अ स्टोन ग्रास्पट फोर्मली बाइदे टॉप इन इच हैंड लाइक अन ओल्ड स्टोन सेवेज आम दोस्तों यहां पर पोईट केना चाहते हैं कि जब उन्होंने देखा कि कैसे जो उनका नेवर है दोनों हाथों से पत्थर उठा के ला रहा है बीच में रखे होई टॉप चे पकड़ा है उसने तो वो ऐसे लग रहा है जैसे कोई आधी मानव पत्थर उठा के ला रहा होता है यहां पर पोईट जो है काफी बड़ी बात कह दे रहे हैं मैं जिस तरह से देख रहा हूँ मेरे नेवर को तो उसके अंदर में मतलब उसका जो मन है उसमें काफी जादा डाकनेस है डाकनेस कौन सी? वो डाकनेस नहीं जो हमें पेड देते हैं वो शेड नहीं जो हमें पेडों से मिलता है खाली वो वाला darkness नहीं है उसके पास लेकिन उसके मन में भी बहुत ज़ादा darkness है He will not go behind his father's shame and he likes having thought of it so well He says again good fences make good neighbors Poet केना चाहते हैं कि जो उसने father से सेखा है वो शायद इसको cross कभी नहीं कर सकता और उसे ही सब बाते अच्छी भी लगती है और इसी वज़े से जो है Poet का neighbor फिर से उनको बोलता है कि good fences make good neighbors As I promised, यह कुछ important questions है इस तरह से questions exam में पूछे जाते हैं इसे की उस long questions Guys, poem में पूरी तरह से Poet ने convince करने की कोशिश किये अपने neighbor को कि किसी तरह से वो ये दिवार उन दोनों की बीच ना बनाए करने में Guys, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना बूले कि कि मैं इस चैनल पे ऐसी ही वीडियोज लाती रहूंगी नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं तत्त के लिए बाई बाई टिक है